घर बैठे निशुल्क संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
ये जो ताल अभी आपने सुनी, इससे बखूबी परिचित हो गए आप। तीन ताल है ये, है ना, त्रिताल कहते हैं हम इसे। सोलह मात्रा की ये ताल होती है और शास्त्रीय संगीत में बहुत प्रयोग में आती है ये, है ना। हमारे छोटे ख्याल जो हैं वो ज़्यादातर तीन ताल में बनते हैं, है ना, और भी तालों में बनते हैं, पर जो प्रचलित है वो यही है कि हम तीन ताल में ही सारा जो काम है वो ज़्यादातर करते हैं, क्योंकि सोलह मात्रा है, इक्वल डिवीजन है, बराबर के विभाग बनते हैं इसके। आज जो चीज़ मैं समझाने जा रहा हूँ आप लोगों को वो ये है, क्योंकि जब आ, हमारा जो संगीत है, क्योंकि इस संगीत शब्द में ही संगत है, है ना, संगत ज़रूरी है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है संगीत में, है ना। एकल गायन या एकल वादन भी होता है, उसमें भी कहीं ना कहीं संगत होती है, तबले पर हो, पखावज पे हो, किसी पर भी हो। तो हमारा प्रॉब्लम क्या आती है हमें अक्सर कि हम ताल नहीं पहचान पाते हैं कि वो क्या बज रहा है, क्या नहीं बज रहा है, किस लहजे में गया, है ना। कई बार अगर हम चूक गए तो हम पता नहीं कर पाएंगे कि क्या बज रहा है, तो आ, कैसे पकड़ना है हमें दोबारा कि हमारी कोई चीज़, हमारी गीत की लाइन या हमारा ख्याल या हमारा कुछ भी जो है वो कहाँ से उठ रहा था, नवीं से उठ रहा था, दसवीं से उठ रहा था, या किस बोल से उठ रहा था। तो वो पता करने के लिए हमें सबसे पहले क्या पता करना ज़रूरी है, तालें। हमें तालें सीखना ज़रूरी है, हमें तालों का छंद पता होना ज़रूरी है कि तीन ताल है तो वो चार चार में जाती है, रूपक है तो तीन दो दो में जाती है। तो ये उसकी चाल जो है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि तालें और चाल अलग अलग होती हैं। तालें हैं वो निश्चित हैं, इतनी है, लेकिन उन ताल की चाल यानी उनके प्रकार कई सारे हैं। वही कहरवा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये तीन प्रकार से तो मैंने अभी बोल दिया है ना। ऐसे कई प्रकार इसके, ऐसी कई चालें हैं इसकी, तो वो चालें हमें पता होनी चाहिए। तो ताल, चाल, और उसके बाद अगर आप और थोड़ी गहराई में जाओ तो हमें उसके बोल भी समझ आने चाहिए कि वो उस रिदम इंस्ट्रूमेंट पे कैसे बज रहे हैं। तो आज मैं उस पर थोड़ी चर्चा करूंगा कि जो बोल हैं वो तबले पर कैसे पहचाने जाते हैं, है ना। थोड़ा बहुत मैं इसमें पहले भी बता चुका हूं आप सभी को, लेकिन फिर भी आज थोड़ा उसी पर, पर्टिकुलर उसी टॉपिक पर हम डिस्कस करेंगे। तो ये आप जान लीजिए कि आ, नाम रखा जाता है ना किसी चीज़ का, जैसे संस्कृत में एक चीज़ कही जा, कही जाती है कि यथा नाम तथा गुणा, कि जैसा उसका नाम होता है वैसे उसके गुण होते हैं, है ना, ये चीज़ कही जाती है। तो यही चीज़ ऑपोजिट भी हम मानते हैं कई बार कि जैसे उसके गुण हैं हम वैसा उसका नाम रखते हैं, है ना। तो तबले में या फिर संगीत में कहें तो हम उसी चीज़ पर अगर चर्चा करें तो जैसे रागों के नाम रखे गए, तो वो क्यों? क्योंकि उस राग का चलन उस प्रकार का है, वो हमें वो भाव देता है, तो हमने वो नाम रख दिया उसका, उस राग का। या यूं भी कह सकते हैं कि उस नाम की उस नाम की वजह से, उस चलन की वजह से वो नाम रखा गया और उस नाम की वजह से उसका चलन वैसा हुआ। या यूं कहें कि उसमें जो रचनाएं होती हैं वो फिर उसी अंग की होती हैं, है ना। जैसे हम मालकौंस का अगर एग्जाम्पल लें, मालकौंस आप सभी जानते हैं, भैरवी थाट की जो राग है, माल मतलब माथा और कौंस यानी चंद्र, है ना, उसको कौंस कहते हैं। तो शिव के भजन इसमें खूब बनते हैं, चंद्र कौंस में, है ना, चंद्र कौंस भी वो चंद्र का चंद्रमा, तो उसमें शिव के भजन बहुत बनते हैं। तो ये कहीं ना कहीं रिलेटेड है। अहीर भैरव हम जैसे राग का नाम लेते हैं, तो अहीर भैरव में क्या होता है कि अहीर यानी ग्वाले, जो जो दूध बेचने जाते हैं उनको अहीर कहते हैं ना, जो क्या बोलते हैं उसको, यादव, यादव जो जात होती है वो अहीर हम मानते हैं उनको। तो वो दूध बेचने जाते हैं, सवेरे सवेरे गायें चराएंगे, दूध बेचेंगे। तो ये उनकी जो रचनाएं हैं, ऐसी रचनाएं अहीर भैरव में खूब हैं। आप ख्याल अगर देखेंगे तो उसमें इस राग में खूब मिलेंगे। तो रागों के नाम अनुसार वैरागी भैरव नाम की एक राग है, तो वो सवेरे की राग है। और वो वैरागी भैरव क्यों? क्योंकि जब संत वगैरह जब अपना आराधना करते हैं, जब अपनी मेडिटेशन करते हैं, अपनी साधना करते हैं, तब उसके पीछे वो राग अगर आप चलाओगे तो मैच करेगी, क्योंकि वो वैराग्य है ना, वैरागी भैरव वैसे स्वर हैं उसके, है ना। तो ये काफ़ी रागे हैं, काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जैसा नाम है वैसे गुण है। तो वही चीज़ हम यहाँ तबले में भी पहचानते हैं कि जैसे बोल होते हैं वैसा ही साउंड यहाँ निकलता है, तो उससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। जैसे आपने देखा होगा कि जो हमारे कुछ साउंड्स हैं, जैसे कहते हैं ना हम बोल भाषा में जब बोलते बोलते कहते हैं कि वो धड़ाम से गिर पड़ा, है ना, वो धड़ाम से गिर पड़ा, तो जब गिरा तो कोई धड़ाम साउंड तो आया नहीं, पर हमने क्या किया, हमने इमेजिन किया कि कोई गिरेगा तो धड़ाम, इतना बड़ा साउंड साउंड होगा ये, कि ऐसा कि हाँ जैसे कुछ गिरा हो, कुछ भयानक हुआ हो, धड़ाम से गिर पड़ा, है ना। जैसे टिप टिप बरसा पानी कहते हैं, तो टिप टिप क्यों? क्योंकि जब एक बार शुरू होती है तो टिप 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 उसका साउंड वैसा आता है। कुत्ते के भौंकने को भौ भौ कहते हैं, उसकी भाषा हमें तो पता नहीं ना कि वो क्या बोल रहा है, तब भी हम कहते हैं भौ भौ, है ना। ए, गाय बोल रही है तो माँ माँ बोलती है वो, हम ऐसा बोलते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, साउंड आइडेंटिफाई करके एक नाम दे रहे हैं, एक शब्द दे रहे हैं। उसी प्रकार से हम यहाँ भी करते हैं। जैसे मैंने बोला ता, तो है ना, कोशिश करेंगे हम धीरे धीरे आइडेंटिफाई करने की। मैंने बोला ता, मैंने बोला तुन, है ना, हम कोशिश करें कि ये जो शब्द है उसको हम इसमें आइडेंटिफाई करें। ता, तुन, गे, घे, ये सिंगल सिंगल साउंड्स हैं, है ना। जैसी हमारी वर्णमाला हिंदी, इंग्लिश या किसी भी भाषा में होती है, वैसे ही वर्ण हमारे तबले के भी होते हैं। तो ये ता, तुन, ती, ती, ट, कोशिश करेंगे तो हमें धीरे धीरे पता चलने लगेगा। क, कत, ती, ट, नातुन, ती, ट, ता, ता, तिन, तिन, ता। हल्का फर्क है इसमें, बहुत महसूस करोगे तो तिन और ता में बहुत हल्का फर्क है। तिन, ता, है ना। तिन थोड़ा दबा हुआ सा आप महसूस कर पाए तो थोड़ा कवर है एक, ऐसा लगता है कि वो सॉफ्ट सा साउंड है, और ता थोड़ा खुला है, थोड़ा लाउड है, है ना। ता तुन तिट तेरा किट, है ना, रिजेंबल कर रहा है कि नहीं, जो मैं बोल रहा हूं वैसा रिजेंबल कर रहा है कि नहीं, है ना। तो ये धीरे धीरे हमें जब ये पता पड़ने लग जाएगा और हमें ताल की चाल भी समझ आएगी तो आराम से जब हमारी साथ जब संगत हो रही है तो हम पहचान पाएंगे कि तबले में क्या बज रहा है और हमें कैसे उससे समझना है। अब जैसे साउंड आया धा, थोड़ा लाउड साउंड है, है ना, तो है ना, आप एक कुछ चीजों को महसूस करें कि कुछ बोल होते हैं वो सिर्फ दाएं पर बजते हैं और कुछ होते हैं जो सिर्फ बाएं पे बजते हैं। बायां है ना डग्गा, ये थोड़ा बेस, ये भारी साउंड निकालता है, और ये जो खाली साउंड्स है, जो फीमेल ट्रेबल साउंड्स है, वो दिन है ना, धा धा धिन, है ना। कई बार धा धिन ऐसे भी बजता है। धिन में आप देख रहे हो कि धिन जो शब्द है इसमें थोड़ा बेस भी है और एक हल्का ट्रेबल भी है, धा धिन, है ना। ना तिन, है ना, ना तुन और ना तिन, है ना। कई बार तिन ऐसे भी बजाया जा सकता है, है ना। धा तिट किड़ धा कर रहा है, किट धा किट धा, ये किड़ धा किड़ धा तिट, है ना। आप कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा। धा धिन ना किट तक तेरे किट, सिमिलर सिमिलर है लेकिन थोड़ा फर्क है कि कीट तक, क से शुरू क पे खत्म, कीट तक, और तेरा किट, त से शुरू ट पे खत्म, त ट क क, त ट लगभग लगभग सिमिलर साउंड ही होते हैं, त और ट एक ही जगह से निकल रहे हैं, इसलिए ती ट भी इधर ही और तीरा की ट दोनों त और ट इधर ही एंड हो रहे हैं, है ना। तो धा धिन धिन धा, धा तिन तिन ता, या फिर धा तिन तिन ता, ता धिन धिन धा, है ना। तो ये पहचानने वाली बात है। अब रूपक बजाएंगे हम, तिन तिन ना धिन ना धिन ना तिन तिन ना, है ना। तो ऐसे हम तालों को पहचानते हैं, उनके बोलों को समझते हैं कि कौन से बोल किस टोन में आ रहे हैं। और कई बार अब अगर मैं ताल बदल के बताऊं, सॉरी चाल बदल के बताऊं तो पहचानूं कि वही ताल है कि नहीं है। जैसे रूपक बज रही है तो तिन तिन ना, तब भी वही चाल है, है ना। तिन ता तिट धिन नाना धिन धिन नाना तिन ता तिट धिन धिन नाना धिन धिन नाना तिन तिन ना धिन ना धिन ना, वही सात मात्रा है। तिन तिन ना धिन ना धिन ना तिन ता तिट धिन धिन नाना धिन धिन नाना। ये थोड़ा लोच लाने के लिए उसमें, अगर कभी गायन के साथ बज रही है तो थोड़ी लोच में बजेगी, है ना। वो खड़ी खड़ी तो मशीन लगती है फिर, क्योंकि जो संगत हो रही है वो गायन अनुसार है। तो गायकी अगर वैसी जा रही है, थोड़ी लोच है, थोड़ी घुमावदार है, तो चाल भी फिर वैसी होगी ना, है ना। एक नज़ाकत भरी चाल होती है, कैटवॉक होती है एक तो, और एक मार्च पास्ट होती है। फर्क है कि नहीं? चाल वही है लेकिन फर्क है, है ना। और गति भी अलग अलग होगी दोनों की, और कई बार समान गति में भी चालें अलग होगी, है ना। एक छोटे बच्चे के साथ आप चलो, बहुत छोटा बच्चा है, अभी अभी चलना सीखा है, सेम गति में आप चलेंगे दोनों, लेकिन उसकी चाल अलग होगी, आपकी अलग होगी, है ना। तो सेम समान गति में समान मात्राओं की तालें भी बजा रहा हूं मैं, वही रूपक है जो तिन तिन ना धिन ना धिन ना तिन तिन ना धिन ना धिन ना तिन ता तिट धिन धिन ना ना धिन धिन ना ना तिन ता तिट धिन धिन ना ना धिन धिन ना तिन ता तिट धा धा। वही गति है लेकिन चालें अलग अलग है, है ना। महसूस करा। अब हम आते हैं बहुत ही कॉमन ताल पर जो है कहरवा। तो कहरवा को हम कैसे समझेंगे? कहरवा का चलन कहता है धा गे ना तीनक धिन ना, ये थोड़ा चार चार की बात है और आप महसूस कर सकते हो एक पल्ला इधर है एक पल्ला इधर है, है ना। तो अगर एकदम सिंपल बजाएं इसे तो, है ना, और ये भी कहरवा है, ये भी कहरवा है, ये भी कहरवा है। वही मैं क्या बोला, चालें बदलती रहेंगी, तो वो पहचानना पड़ेगा आपको कि वो ये जो अंग बज रहा है ये कौन सी ताल का अंग है, है ना। जैसे उस दिन मैं बजा रहा था आपको तो आपको थोड़ा कंफ्यूजन हुआ कि ये रूपक है, दीपचंदी अंग में मैंने थोड़ी कहरवा बजाई, है ना। जैसे दीपचंदी जो हमारी जाती है आप लोगों ने सबने सीखी है, तो वो है धा धिन धा धा धिन ता तिन धा धा धिन। तो अभी इसी अंग में धा धिन धा धिन ता ता तिट धा धिन धा धिन ता ता तिट, क्या जा रहा था इसका अंग? तीन तीन दो, आठ ही है तब भी, तीन तीन छह ना छह दो आठ, तब भी आठ ही है, वही आठ बजेंगी लेकिन चार चार करके नहीं, है ना। अब इसमें इसमें भी वेरिएशन है, एक दो एक दो एक दो तीन एक दो, समझ रहे हो? लास्ट में बराबर एक दो नहीं बजा, ये वही आठ है, जरूरी नहीं आठ में बराबर बराबर चले, है ना। तो अब जैसे ये भी वही आठ है, ये कहरवा है, भजन ठेका, है ना। तो मेन हमारा जो मकसद है आज के इस वीडियो का वो ये है कि बोलों को तबले पर कैसे पहचाना जाए। तो आपने धा समझा, धिन समझा, तुन समझा, ता समझा, दिन ते ट ते र के ट के ट त क, है ना, घिड़ान, है ना, ये भी घिड़ान है और ये भी घिड़ान है, कड़ान कड़ान घिड़ान, है ना, धा दिन ता ते टक त ग दि गन, ते टक त ग दि गन, है ना। तो ये समझ आ रहे हैं आपको चालें कैसे जा रही हैं। जैसे झपताल गई तो धिन ना धिन धिन ना, तिन ना धिन धिन ना, है ना। कई बार जो चीजें होती हैं बजती हैं जो इसमें, उनमें हो सकता है बोल अलग हो लेकिन चाल जो है वही रहती है। अब जैसे कहरवा जा रहा है, गजल में कहरवा जा रहा है तो वो थोड़ी स्लो लाएगा कहरवा है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ एक, है ना। तो अब अगर एक ये कहरवा जा रहा है, ये भी वही आठ मात्रा है, है ना। अब अगर ये एक चीज बजाऊं मैं कहरवा में जो आपको लगे कि अब कहरवा कैसे पहचानोगे उसमें, ये कहरवा की ही चीज है, कहरवा की एक लग्गी है, तो आपको कैसे पता चलेगा ये कहरवा चल रही है। इसमें वो चार चार का छंद पहचानने की कोशिश करो, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, बोलो साथ में, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार।